Bhai dooj के दिन न करें ये पांच काम, जाने क्या करें क्या नहीं। पांच दिवसीय दीपोत्सव पर्व की समाप्ति भाई दूज के दिन होती है। इस विशेष दिन भाई की लंबी आयु और खुशहाल जीवन के लिए यमराज की पूजा करती हैं। इसके साथ ही शुभ मुहूर्त में भाई को तिलक करती हैं। वहीं भाई बहनों का आशीर्वाद लेकर उपहार देते हैं। भाई दूज के दिन कुछ बातों का खास ध्यान रखना चाहिए। मान्यता है कि इस त्योहार के दिन छोटी छोटी गलतियों से भाई बहन के रिश्ते में खटास आ सकती है। आइए जानते हैं कि भाई दूज के दिन क्या करें और क्या नहीं। भाई दूज के दिन क्या न करें। एक, भाई दूज के दिन के भाइयों को अपनी बहनों से जाने अनजाने में भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। दो, भाई दूज के मां समदिरा समेत तामसिक भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। तीन, इस दिन भाई को तिलक करने से पहले बहनें खाना न खाएं। भाई को टीका लगाकर आरती उतारें और मुंह मीठा कराने के बाद भी खाना खाएं। चार, भाई दूज के दिन भाई और बहन को एक दूसरे से भूल कर भी लड़ाई झगड़ा नहीं करना चाहिए। पांच, इस दिन बहनों को भाई के द्वारा दिए गए उपहार का निरादर नहीं करना चाहिए। भाई दूज के दिन क्या करें? एक, भाई दूज के दिन बहनें भाई को घर बुलाकर तिलक लगाकर आरती उतारें और भाई को भोजन खिलाएं। दो, भाई दूज के दिन भाई को पान खिलाना बेहद शुभ माना जाता है। मान्यता है कि पान खिलाने से बहनों को अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। तीन, भाई दूज के दिन यम देवता और यमुना का पूजन किया जाता है। इसके अलावा यम और यमुना की कथा सुना जाता है। चार डॉट भाई दूज के दिन चित्रगुप्त, लेखनी, दवात और पुस्तकों की पूजा करना शुभ होता है। पांच, मान्यता है कि इस दिन यम के निमित्त दीपदान करने से व्यक्ति अकाल मृत्यु से बच सकता है। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर ले, जिससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती है। हमेशा खुश और स्वस्थ रहें और हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।